जय हिंद एवरीवन। अगर आप indian army रिटन की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो से आपका दो नंबर फिक्स हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में टोटल साठ प्रश्न लिए गए हैं और ये ऐसे प्रश्न है, इन्हीं साठ प्रश्नों में से indian army के पेपर में हर साल एक प्रश्न पूछा जाता है और एक प्रश्न दो नंबर का रहता है। अब कौन प्रश्न पूछा जाता है ये किसी को भी नहीं पता रहता है, इसलिए आप लोगों को साठों का साठों प्रश्न याद कर लेना है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। एक बार पूरा का पूरा वीडियो देख लोगे, उसके बाद से ये पूरा पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, वहां से आप लोगों को पूरा प्रश्न अपने कॉपी में लिख लेना है। देखो आप लोगों को तो इकट्ठा सारा प्रश्न इंपॉर्टेंट वाला मिल जा रहा है, लेकिन मुझे इतना आसानी से ये सारा प्रश्न एक जगह नहीं मिल पाता है मेरे भाई। इसको इकट्ठा करने में बहुत ज्यादा समय लगता है, तीन तीन चार चार घंटे लग जाते हैं और बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ता है यार। सबसे पहले तो खोज खोज कर अपने कॉपी में लिखते हैं, उसके बाद से उसका पीडीएफ बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि ये पीडीएफ बना बनाया मिल जाता है, ये पीडीएफ बनाना पड़ता है। पीडीएफ बनाने में कम से कम एक से डेढ़ घंटे लग जाते हैं और लिखने में कम से कम डेढ़ से दो घंटे लग जाते हैं, तो बहुत ज्यादा समय भी जाता है और बहुत ज्यादा मेहनत भी लगता है। तो मेरे मेहनत को आप लोग व्यर्थ नहीं जाने देना, जितने लोग भी हमसे जुड़े हुए हो ना। देखो अगर मैं इस पीडीएफ का पैसा लेता तो इसका कीमत बहुत ज्यादा बढ़ जाता, मैं इस इस पीडीएफ का पैसा नहीं ले रहा हूं, तो आप लोग ये नहीं सोचना ना कि भाई ये तो फालतू होगा, ये प्रश्न तो indian army के पेपर में पूछा ही नहीं जाएगा और nilesh bhai कहाँ का टीचर है। मतलब जैसे अगर दूसरा टीचर बताएगा कि मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती है, बाईस हड्डियां होती है, चेहरे में टोटल चौदह हड्डियां होती है, तो मतलब वो बताएगा बाईस को और हम तेईस को थोड़ी के बताएंगे, हम भी तो वही बताएंगे। वो बुक से पढ़ा है तो मैं भी बुक से पढ़ के बता रहा हूं। इसलिए आप लोग ये नहीं सोचना ना कि भाई इस पीडीएफ पीडीएफ का पैसा नहीं ले रहा है तो इसका कोई मतलब मान्य नहीं होगा। बहुत ज्यादा मान्य है मेरे भाई। जो लोग समझ रहे हैं, जो लोग इस चैनल से पढ़कर दूसरे जगह जाकर टेस्ट दे रहे हैं और अच्छा नंबर आ रहा है, उन लोगों को अच्छी तरह से पता है कि हाँ यहाँ से अच्छा नॉलेज मिल रहा है। और देखो मैं एक हजार जीके जीएस का आप लोगों का पीडीएफ दिया हूं, तो कुछ भाइयों को ये वाला पीडीएफ नहीं मिला है। ये जितना भी जीके जीएस है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस है, अगर आप लोग पूरा याद कर लेते हो ना तो तीस प्रश्न में से जैसे पंद्रह को जीके आता है, पंद्रह को जीएस आता है, तो आपका मतलब पच्चीस को तो किसी तरह से भी आप कर लोगे, आपको याद करना पड़ेगा। और ये चार लाइन पांच लाइन का आंसर नहीं रहता है, मतलब एक दो बार पढ़ लोगे ना तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग एक हजार पीडीएफ मतलब हमेशा दोहराते रहना, ठीक है ना। आज के इस वीडियो में मानव शरीर में जितना भी इंपॉर्टेंट अंग रहता है उसके बारे में पढ़ेंगे। ये सिर्फ सामान्य विज्ञान का प्रश्न रहने वाला है। मैं जो एक हजार वाला पीडीएफ दिया हूं उसमें जीके का मतलब सामान्य ज्ञान का ज्यादा प्रश्न है और सामान्य विज्ञान का उतना ज्यादा नहीं है। तो बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे nilesh bhai सामान्य विज्ञान का भी प्रश्न लाओ, तो आज आज के इस वीडियो में सिर्फ सामान्य विज्ञान का देखेंगे। ये indian army एनए वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा और indian army जीडी वालों के लिए भी रहेगा, ट्रेडमैन वालों के लिए भी रहेगा, क्लर्क वालों के लिए भी रहेगा, मतलब सभी लोगों के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना, क्योंकि शरीर के अंग के बारे में जरूर पूछा जाता है। तो आप लोग ध्यान से सारा वीडियो देखना। और देखो यार एक, एक बात और बता दे रहा हूं, ये वीडियो खत्म होने के बाद आप लोगों का कल टेस्ट होगा तो वो आप लोग दोहरा लेना। इस हफ्ते में जितना भी पीडीएफ दिया हूं ना, मतलब छह दिन का पीडीएफ आप लोग दोहरा लेना, तो अब सुबह में टेस्ट देने पर मजा आएगा, ठीक है ना। तो अपने प्रश्न का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, मानव की खोपड़ी में कितने हड्डियां होती हैं? तो हम लोगों के खोपड़ी में टोटल बाईस हड्डियां होती है, अपने दिमाग में सेट कर लेना।
और चेहरे में कुल कितनी हड्डियां होती है? तो चेहरे में चौदह हड्डियां होती है, ठीक है ना। चेहरे में चौदह हड्डियां होती है, याद कर लेना। उसके बाद से नेक्स्ट है मनुष्य की खोपड़ी मतलब कपाल में हड्डियों की संख्या कितनी होती है। यहाँ ऊपर वाले में खोपड़ी दिया था और नीचे वाला कपाल दिया है, तो इसमें आठ हड्डियां होती है, ठीक है ना। जब कपाल देगा तो आठ हड्डियां होती है। नेक्स्ट है शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी है? तो दो सौ छह है। हमारे शरीर में टोटल दो सौ छह हड्डी है। नेक्स्ट प्रश्न है सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है और ये फीमर वाली हड्डी कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार indian army के पेपर में पूछा जा चुका है, इसलिए आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी हड्डी कहाँ होती है। सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है, उसका नाम फीमर है और ये हम लोग के जांघ में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज होती है, इसका नाम है स्टेपीज और ये कान में पाई जाती है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है सबसे मजबूत हड्डी कौन सी होती है? तो सबसे मजबूत हड्डी जबड़े की हड्डी होती है, इसको भी आप लोग याद कर लेना, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है टिबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो टिबिया नामक हड्डी पैर में पाई जाती है। ऊपर जो मैं बताया हूं फीमर कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है और टिबिया नामक हड्डी पैर में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है दांत और हड्डी की संरचना के लिए आवश्यक तत्व है। दांत और हड्डी की संरचना के लिए आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं? कैल्शियम है और फास्फोरस है, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती है? यह प्रश्न तो मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूं। हमारे शरीर में कुल छह सौ उनतालीस मांसपेशियां होती हैं और हड्डियां कितनी होती हैं? दो सौ छह हड्डियां होती हैं, ये आप लोग याद रखे रहना। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे शरीर में पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो पसलियों की संख्या बारह जोड़ी होती है, ठीक है ना। आप लोग किसी से झगड़ा करते हो तो बोलते हो कि तुम्हारा हड्डी पसली तोड़ दूंगा, तो हड्डी तो दो सौ छह होता है, लेकिन पसली क्या होता है बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, तो पसली बारह जोड़ी होता है, ठीक है ना, जोड़ी होता है मतलब चौबीस को होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अस्थि और मांसपेशियों को जोड़ता है, मतलब क्या जोड़ता है? तो ये टेंडन जोड़ता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का वजन तेरह सौ पचास ग्राम से चौदह सौ ग्राम तक होता है, ठीक है ना। किसी किसी का तेरह सौ पचास ग्राम रहता है और किसी किसी का चौदह सौ ग्राम रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है मनुष्य के शरीर का वह अंग जो कभी विश्राम नहीं करता है, तो हम लोग का शरीर का कौन सा अंग है जो कभी विश्राम नहीं करता है? वो हृदय है। देखो रात में हम लोग तो खर्राटा लेकर सो जाते हैं, लेकिन जो हमारा हृदय रहता है ना, ये रात को भी नहीं सोता है, ये धड़कते रहता है, धड़कते रहता है। तो भाई हृदय ऐसा अंग है जो कभी भी विश्राम नहीं करता है। तो प्रश्न है हृदय एवं उसकी बीमारियों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है कार्डियोलॉजी। आप लोग प्रश्नों को समझने का कोशिश करना। प्रश्न में बोला जा रहा है कि हृदय एवं उसकी बीमारियों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो उसको कार्डियोलॉजी कहा जाता है। Cardiology is right answer.
नेक्स्ट प्रश्न है, ईसीजी किसकी गतिविधि को दर्शाता है? तो ईसीजी हृदय के गतिविधि को दर्शाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जब जैसे पेपर में पूछा जाएगा ना तो उसमें बहत्तर जरूर देगा, तो हम लोग जैसे बहुत सारे लोग रहते हैं वो तुरंत बिना सोचे समझे बहत्तर पर मार देंगे, क्योंकि हृदय जैसे एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, लेकिन यहाँ पर पूछा तो दूसरा कुछ गया है। यहाँ पर पूछा गया है कि मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है, तो ये जीरो पॉइंट आठ सेकेंड लगता है। अपने दिमाग में सेट कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, वयस्क वयस्क व्यक्ति के हृदय का वजन कितना होता है? मतलब हम लोग के हृदय का वजन कितना होता है? तो ये 300 ग्राम का होता है हम लोग का हृदय, इसको भी आप लोग दिमाग में बैठा लेना। अब नेक्स्ट प्रश्न है, मानव हृदय में कितने वाल्व होते हैं? ये मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूं। मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो चार कक्ष होते हैं। अगर पूछ देगा मानव हृदय में कितने भाग होते हैं तो दो भाग होते हैं, ठीक है ना। कक्ष चार होते हैं और भाग दो होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, एक मिनट में मनुष्य का हृदय सामान्यतः कितनी बार धड़कता है? अभी ऊपर मैं आप लोगों को बताया हूं ना, ऊपर बोला गया है, देखो यहाँ पर घुमा फिरा दिया है, ऊपर बोला गया कि मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है, तो जीरो पॉइंट आठ सेकंड लगता है। और नीचे यहाँ पर पूछा गया है कि एक मिनट में मनुष्य का हृदय सामान्यतः कितनी बार धड़कता है, तो बहत्तर बार धड़कता है। इसलिए इन दोनों प्रश्नों को लेकर आप लोग कंफ्यूजन में नहीं पड़ना। नेक्स्ट प्रश्न है, हृदय की धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो हृदय की धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन थायरॉक्सिन है, ठीक है ना। जैसे हम लोग कहीं बैठे उठे रहते हैं खेती बाड़ी में, तो मतलब कोई आकर चुप्पे से बोल देता है, खूब तेज हल्ला कर देता है, तो हम लोग का धड़कन बहुत तेज जैसे चलने लगता है ना, तो काहे चलने लगता है? थायरॉक्सिन हार्मोन के कारण चलने लगता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के हृदय होता है चार कोष्ठी होता है, ये तो मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूं। उसके बाद से लिखा गया है रक्त होता है, रक्त क्या होता है? रक्त एक संयोजी ऊतक होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्त शरीर में क्या कार्य करता है? ये किसी ना किसी यारों में इसी बार indian army के पेपर में जरूर पूछा जाएगा, आप लोग देख लेना। यहाँ पर बोला गया है रक्त शरीर में क्या कार्य करता है, मतलब हम लोगों के शरीर में जो खून रहता है उसका क्या काम रहता है, तो उसका काम रहता है सारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है। तो आप लोग इस प्रश्न को अपने दिमाग में सेट कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है कितना होती है? पांच से छह लीटर हम लोगों के शरीर में खून का मात्रा होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सामान्य मनुष्य का रक्तचाप होता है, तो ये 120 से 80 एमएम होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्त परिभ्रमण में लगा समय होता है, तो 23 सेकेंड। इसका कहने का मतलब है हम लोगों के शरीर में जो खून रहता है, मतलब पूरे शरीर में कितना समय में परिभ्रमण कर लेता है, तो 23 सेकंड में पूरे शरीर में परिभ्रमण कर लेता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में जल की मात्रा होती है, तो शरीर में जल की मात्रा यहाँ पर देखो शायद किसी का पीएच मान लिखा गया है, टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया होगा, इसको आप लोग गूगल पर सर्च मार के देख लेना, नहीं तो अपने बुक में देख लेना। शरीर में जल की मात्रा शायद पैंसठ से सत्तर परसेंट के आसपास में होती है, इसको आप लोग सर्च मार के देख लेना, ठीक है ना। मैं कंफ्यूजन में हूं इसलिए आप लोगों को बोल रहा हूं। अब आप लोगों का यह प्रश्न क्लियर हो जाएगा, जब मैं बोल दिया हूं सर्च मारने के लिए तो आप लोग जरूर मारोगे। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्त को शुद्ध करता है। भाई ये 2019 में indian army के पेपर में जीडी में पूछा गया था और सभी लोग इस प्रश्न का आंसर गलत कर दिए थे। जैसे हमारा जो दोस्त था ना, एक दोस्त था वो फौजी बन गया, तो वो भी मतलब ये इस प्रश्न का आंसर उसको भी नहीं पता था और भी बहुत सारे लोग थे गलती कर दिए थे, लेकिन आप लोगों को गलती नहीं करना है। रक्त को शुद्ध कौन करता है? किडनी करता है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल रक्त का निर्माण किसमें होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल रक्त का लाल रक्त कणिका जीवन का कितने दिन का होता है? तो 120 दिन का होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, श्वेत श्वेत रक्त कणिका जीवन काल कितना होता है? तो ये एक से चार दिन होता है। आप लोग दोनों याद कर लेना, ठीक है ना, लाल रक्त का भी और श्वेत रक्त का भी। नेक्स्ट प्रश्न है, श्वेत रक्त कण को कहा जाता है? तो श्वेत रक्त कण को क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल रक्त कण को कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वदाता रक्त समूह कहा जाता है? तो ओ को सर्वदाता रक्त समूह कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वग्राही रक्त समूह कहा जाता है? तो सर्वग्राही रक्त समूह किसे कहा जाता है? एबी को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लड बैंक कहा जाता है? प्लीहा को ब्लड बैंक कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्तचाप मापने का यंत्र है? तो रक्तचाप मापने का यंत्र सिफगोमोमाइनोमीटर है। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्त की मात्रा शरीर के भार का होता है? तो देखो ये वाला मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, इसको आप लोग हल्के में नहीं लेना है। रक्तचाप मापने का यंत्र क्या होता है? सिफगोमोमाइनोमीटर होता है। आप लोग इसको याद कर लेना जरूर, ठीक है ना। और रक्त की मात्रा शरीर के भार का होता है, जैसे हम लोग का जितना वजन होता है उसके सात प्रतिशत खून होता है, ठीक है ना, इसको भी आप लोग याद कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर का सबसे कठोर तत्व है? शरीर का सबसे कठोर तत्व क्या है? एनामिल है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन कैलोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भोजन का पाचन प्रारंभ होता है? भोजन का पाचन प्रारंभ किसमें होता है? मुंह से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है? तो पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पित्त स्रावित होता है? तो यकृत द्वारा पित्त स्रावित होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होती है, लीवर होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर का सबसे बड़ा अंग है? सब शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर की शरीर की सोच छोटी ग्रंथ कौन सी होती है? देखो यहाँ सबसे रहेगा, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, लार में पाया जाने वाला एंजाइम, मतलब लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। वैसे मैं आप लोगों को जितना प्रश्न बता रहा हूँ सारा का सारा मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना। ये पूरा पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से मैं आप लोगों को चैप्टर वाइज सारा प्रश्न कराता रहूंगा। अगर अच्छे से तैयारी करोगे ना तो भाई पेपर तो निकल जाएगा, अगर अच्छे से तैयारी करोगे तो।
आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरह से पढ़ाई कर रहे हो। नेक्स्ट प्रश्न है, लिंग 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 निर्धारण होता है तो पुरुष क्रोमोसोम्स पर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में गुणसूत्रों की संख्या होती है, शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस होती है। अगर जोड़ी में पूछेगा तो कितना होता है? तेईस जोड़ी होता है। अगर पूछ देगा डाउन सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्ति में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो मैं आप लोगों को कई बार टेस्ट में बता चुका हूं कितने होते हैं, सैंतालीस होते हैं, एक अधिक होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है? तो शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है? तंत्रिका तंत्र है। नेक्स्ट प्रश्न है, आरएच यहां पर रहेगा, आरएच फैक्टर के खोजकर्ता कौन है? तो आरएच फैक्टर के खोजकर्ता लॉयड स्टीनर एवं बीनर है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में एमिनो अम्ल की संख्या कितनी है? तो शरीर में एमिनो अम्ल की संख्या बीस है। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है, तो शरीर में प्रतिदिन एक से एक पॉइंट पांच लीटर मूत्र बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मूत्र दुर्गंध देता है, किसके कारण देता है? यूरिया के कारण देता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? छह होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, विटामिन ए संचित करता है, विटामिन ए संचित क्या करता है? ये देखो शायद हमको गलत लग रहा है तो इसको आप लोग सर्च मार के देख लेना, ठीक है ना। ये लग रहा है टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया है या लिखने में मिस्टेक हो गया है, मुझे हंड्रेड परसेंट ये गलत लग रहा है, इसको आप लोग सर्च मार के देख लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है तो प्रोटीन से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मस्तिष्क का बड़ा भाग होता है, मस्तिष्क का बड़ा भाग क्या होता है? परामस्तिष्क होता है, परामस्तिष्क इज राइट आंसर. अभी आप लोगों के सारे के सारे इंपॉर्टेंट वाले प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। देखो मैं साठ प्रश्न टाइप करने के लिए दिया था, लेकिन यहाँ पर शायद एक प्रश्न टाइप नहीं किया है पहलवान भाई, सिर्फ उनसठ प्रश्न टाइप किया है। ये जितना भी प्रश्न मैं आप लोगों को बताया हूं ना, अगर पूरा का पूरा याद कर लेते हो तो कहीं भी जाकर indian army का टेस्ट लगाकर देख लेना, इसमें से एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि बहुत खोज खोज कर ये सारा प्रश्न लिखा गया है मेरे भाई। ये पूरा पीडीएफ मैं आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, जितने लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाएंगे तो अच्छा रहेगा। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूंगा, nilesh vlogs के नाम से। आप लोगों से बस एक ही चाहत है मेरे भाई, आप सभी लोग फौजी बनकर देश में जितना भी बॉर्डर है ना, सभी बॉर्डर पर लग जाओ, हमारा भी कुछ नाम हो जाएगा। और आप लोग भी जब गाँव में आओगे ना वर्दी पहनकर, तो आप लोग का भी सीना चौड़ा रहेगा। और देखो यार, मेरा एक बात आप लोग अपने दिमाग में बैठा लेना, अभी आप लोग का जो समय चल रहा है ना, ये समय दोबारा नहीं आएगा, इसलिए आप लोग को ईमानदारी पूर्वक से पढ़ाई करना है, फालतू चीजों पर ध्यान नहीं लगाना है। आप लोग लाखों करोड़ों लड़कों में से वैसे लड़के हो जो आप अपने घर की जिम्मेदारी समझते हो, मतलब जिसको इज्जत चाहिए, नाम चाहिए, मतलब वैसे लड़के हो। सभी लोग थोड़ी के पढ़ाई करते हैं, सभी लोग थोड़ी के इस तरह से क्लास करते हैं, सब लोग नहीं करते हैं मेरे भाई। आप लोग अपने गांव में ही देख लेना, बहुत सारे भाई ऐसे होंगे ना जो अपने गांव से अकेले होंगे, मतलब फौज की तैयारी कर रहे होंगे, घर में बैठकर पढ़ाई कर रहे होंगे, उनके साथ का उनका जितना भी दोस्त होंगे सब ना, मतलब कोई इधर जाता होगा, कोई उधर जाता होगा, मतलब दिन भर वो लोग घूमते रहते होंगे, उन लोगों को घर का कोई फिक्र नहीं होगा, नाम का कोई फिक्र नहीं होगा। इसलिए आप लोग बहुत चुने जाने वाले लड़के हो, बहुत चुने गए लड़के हो कि आप लोग फौज की तैयारी कर रहे हो, ईमानदारी पूर्वक से आप लोग को पढ़ाई करना है, माता पिताजी का जो पैसा है ना वो बर्बाद नहीं होने देना है, ठीक है ना।
चलो ठीक है, कल संडे है, कल टेस्ट होगा आप लोगों का, तो ईमानदारी पूर्वक से टेस्ट देना। मैं आप लोगों के लिए जितना करना रहेगा उतना करूंगा। अभी हम लोग के पास ज्यादा टाइम नहीं है ना, पंद्रह से सोलह दिन का टाइम है, नहीं तो भाई अगर दो से तीन महीने का टाइम मिल जाता ना तो आप लोग के साथ साथ मैं भी अपना तैयारी इतना मजबूत कर देता कि आप सभी लोग, हम सभी लोग मिलकर फौजी बन जाते हैं। मतलब जितने लोग भी अच्छे से मेहनत करते हैं ना, सभी लोग अपने अपने यारों में सेलेक्ट हो जाते हैं। लेकिन हम लोग के पास बस पंद्रह से सोलह दिन का टाइम बचा है। अब कैसे टाइम मेजरमेंट कर रहा हूँ ये सिर्फ मैं ही जान रहा हूँ। मैं दिन में पता है आप लोगों को, मैं सोचता हूँ यार अगर एक दिन का दो से तीन घंटा और बढ़ जाता ना तो अच्छा रहता, मैं ये सोचता हूँ, क्योंकि रात बारह बज जाते हैं, दो बज जाते हैं। तो इस तरह से अभी अपना चल रहा है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। आप लोगों को भी एक भी समय बर्बाद नहीं करना है। जो माता पिताजी का पैसा है ना बर्बाद नहीं, समझदार हो। अगर आपका ध्यान ज्यादा इधर उधर भटकने लगे ना तो एक बार अपने पिताजी के बारे में सोच लेना और अपने माताजी के बारे में सोच लेना कि वो लोग कैसे कैसे करके आपको पैसे देते हैं पढ़ने के लिए। मुझे अच्छी तरह से पता है जितने लोग गांव से रहते हैं ना उन लोग का कंडीशन बहुत खराब रहता है, बहुत ज्यादा खराब रहता है। दस दस रुपए नहीं मिल पाते हैं, पाँच पाँच रुपए नहीं मिल पाते हैं, मुझे अच्छी तरह से पता है। इसलिए आप लोग को अभी मेहनत करना है, ये समय दोबारा नहीं आएगा, ठीक है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं कल। अभी सुबह में मतलब टेस्ट भी आप लोगों के लिए तैयार करना है, तो हमको तो भाई एक दो बज जाएंगे। आप लोगों को भी पूरा रात पढ़ाई करो, पूरा दिन पढ़ाई करो, नींद चैन सब त्याग दो, ठीक है ना, मर नहीं जाओगे।